नमस्कार, मैं वैभव चौबे और आप देख रहे हैं आधा साहित्य आधा मीडिया। Asm news के राजनीतिक साक्षात्कार कार्यक्रम में आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है उससे आप भली भांति परिचित होंगे। Rahul richhariya जी, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
आ, राहुल जी झांसी नगर विधानसभा सीट से कांग्रेस के लिए भावी प्रत्याशी के रूप में देखे जा रहे हैं। आ, झांसी की जनता भली भांति परिचित है आपसे। परिचय के रूप में सर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं Rahul richhariya, वर्तमान में उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी का महासचिव हूँ और आदरणीय प्रियंका जी और आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू जी के नेतृत्व में पिछले दो ढाई वर्षों से लगातार कार्य कर रहा हूँ और संगठन एवं यहाँ की जो हमारी सम्मानित आदरणीय जनता है उनकी वर्तमान परिस्थिति, वर्तमान कठिनाइयों को उनके सामने प्रेषित कर रहा हूँ।
जी। राहुल जी, राजनीतिक शुरुआत किस प्रकार की आपने?
ऐसा है कि <coughs> राजनीतिक शुरुआत मेरी 2004 में शुरू हुआ था।
जी।
मैं राजनीतिक परिवार से ही हूँ।
जी।
मेरे बाबा स्वर्गीय गोविंददास richhariya जी झांसी से आ, सांसद रहे लगातार।
जी।
फिर उसके बाद मेरे पिता श्री ओम प्रकाश richhariya जी झांसी से पहले ललितपुर से, फिर झांसी से विधायक होके मंत्री बने, 10 साल मंत्री रहे। और झांसी के अंदर अगर आप देखेंगे जितने भी चारों तरफ डेवलपमेंट और विकास है उसमें मेरे परिवार का, मेरे बाबा का, मेरे पिता का एक अच्छा योगदान रहा।
जी।
उदाहरण के लिए B H L Parichha grassland railway station का जो आधुनिकीकरण हुआ था, फिर university, engineering college, Navodaya Vidyalaya, Barata basin pipeline, Akashvani, B T C, ये सब चीज़ें। तो एक विज़न था उन लोगों का कि कुछ ऐसा करना है कि अगर कल को जनता के सामने कोई सवाल जवाब हो तो उनके सामने ये प्रेषित कर सके कि आपने आशीर्वाद दिया तो हमने कार्य किया।
जी। आ, राहुल जी, अभी जैसा देखा जा रहा है कि लड़ाइयाँ गैरों से ना होकर अपनों से हैं। आ, अभी फ़िलहाल समय है खुद को बेहतर साबित करते हुए टिकट हासिल करने का।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो राहुल अपने आप को किस स्थिति में देख रहे हैं? क्या शीर्ष कमान उन पर भरोसा जताएगा?
देखिए, ऐसा है कि Congress party एक ऐसी पार्टी और एक ऐसा नेतृत्व है जिसमें हमारे जितने भी आवेदक हैं, जितने भी प्रत्याशी जिन्होंने आवेदन किया है, वो सब एक से बढ़कर एक है, उसमें कोई भी कम ज़्यादा नहीं है।
जी। जी।
बहुत सब लोग साफ सुथरी छवि के हैं, सब अच्छे लोग हैं और हम सबका एक परिवार है।
जी।
हम लोग एक परिवार की हैसियत से Congress party के अंदर कार्य कर रहे हैं।
जी।
यह निर्णय शीर्ष नेतृत्व का होगा कि किसको प्रत्याशी बनाना है, किसको चुनाव लड़ाना है, किसको संगठन में कार्य देना है।
तो हम सब लोग वचनबद्ध हैं और कर्म से हम लोग ये मान के चलते हैं कि जो हमारा शीर्ष नेतृत्व और हमारी पार्टी आदेशित करेगा, हम वो करेंगे, चाहे कोई भी हो।
हाँ राहुल जी, जैसा देखा गया है कि न केवल देश में बल्कि प्रदेश में भी आ, कांग्रेस का कांग्रेस का जो एक वर्चस्व रहा है वो किसी से छिपा नहीं। आज़ादी के बाद लगभग 40 वर्षों तक उन्होंने एक छत्र राज किया। आ, कुछ वर्षों से देखा जा रहा है ग्राफ लगातार नीचे गिर रहा है, तो इसके पीछे क्या खामियां मानते हैं?
मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि कांग्रेस का वर्चस्व नहीं रहा है।
जी। जी।
कांग्रेस का कर्म युद्ध और कांग्रेस का एक समर्पण रहा है इस देश के प्रति।
जी।
कांग्रेस का एक संघर्ष रहा है इस देश की आज़ादी और इस देश की आवाम और इस देश के विकास के लेके।
जी।
जब ये देश आज़ाद हुआ था, जीवंत उदाहरण है हमारे और आपके सामने कि अंग्रेज़ों ने इस देश को भिन्न भिन्न करके छोड़ा था।
जी। जी।
सोने की चिड़िया वाले देश को वो लूट कर ले गए थे। हमारा कोहिनूर भी हमसे ले गए थे, हमारा अस्तित्व हमसे ले गए थे, हमारी वो सारी एकता अखंडता हमसे ले गए थे, हमें छोटे छोटे विभागों में, हमें जातियों में बांट गए थे, टुकड़ों में बांट गए थे।
जी। जी।
हिंदुस्तान का जितना भी पैसा था, जिस देश को सोने की चिड़िया कहा जाता है, उसका जितना भी पैसा था वो राजा महाराजाओं के पास था।
जी।
माने कि चंद एक से चार या पाँच परसेंट लोग यहाँ के अमीर थे, बाकी सब बेचारे गरीब नहीं थे। उससे भी अगर कोई दयनीय शब्द हो सकता तो वो था। ये अंग्रेजों ने छोड़ा था, हिंदुस्तान को भी और पाकिस्तान को भी।
जी।
जो मैंने शब्द कहा है कि जीवंत उदाहरण है, उसका यही उदाहरण है कि पाकिस्तान आज वहीं का वहीं है जहां था सैतालीस से पहले।
जी।
हिंदुस्तान में सुई से लेके रॉकेट भी बनने लगा। ये वर्तमान हमारा भविष्य और वर्तमान हमारा वक्त है।
जी।
ये कांग्रेस की वो लगनशीलता, कांग्रेस की कार्यशीलता थी जिसके तहत उसने देश के हिंदू, क्योंकि देखो पंडित नेहरू ने अपने पहले भाषण में कहा था कि ये देश तब तरक्की करेगा जब इसका अंतिम छोर का व्यक्ति, गांव में जो रहने वाला व्यक्ति है, जय जवान जय किसान वाला व्यक्ति है, वो जब सक्षम बनेगा तब ये देश सक्षम बनेगा।
जी।
तो उन्होंने अंतिम व्यक्ति के लिए काम किया।
जी।
राजीव गांधी जी जब आए तो उन्होंने एक तीसरी सरकार दी। जब उन्होंने देखा कि पंडित नेहरू के विजन में एक लोकसभा है, एक विधानसभा है, लेकिन जो पंचायती राज है वहाँ पर आज भी वो विकास नहीं पहुँच पा रहा जो पंडित नेहरू और महात्मा गांधी और अंबेडकर जी का विजन था।
जी।
तो आदरणीय राजीव जी ने तीसरी सरकार का गठन किया भारत के अंदर, उसको पंचायती राज कहते हैं।
जी।
लेकिन वर्तमान सरकारों ने वो भी अधिकार छीन लिए।
हम्म।
आदरणीय हमारी इंदिरा जी आई, इंदिरा जी ने देखा कि सब जमीन, जैसे मैंने कहा जमींदारों के पास सब कुछ था, उनसे लेकर राजा महाराजाओं से ज़मीन लेकर चकबंदी एक्ट के तहत हमारे दलित भाई, हमारे ओबीसी भाइयों को उनका हक दिया, क्योंकि ये देश सबका देश है। और इस देश से जाति प्रथा को ख़त्म करने का प्रयास किया, इस देश को शिक्षित करने का प्रयास किया।
जी।
हमारे आदरणीय मनमोहन सिंह जी जब आए तो मनमोहन सिंह जी ने देखा कि हमारे इस आधुनिक भारत में हमारी देश की आवाम, हमारी देश की सामान्य जनता विधायक, सांसद, अधिकारियों के दरवाजे पे कुछ भी छोटी-छोटी सूचना पाने के लिए महीनों दरवाजों के चक्कर लगाते हैं और वो ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे वो इंसान नहीं, जानवर से भी बदतर है।
जी।
इसको मद्देनज़र रखते हुए मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व में राहुल जी और सोनिया जी के प्रयास से हम लोगों ने सूचना का अधिकार लेके आए। आप जैसे सब मास कम्युनिकेशन के बच्चों, आपके उज्जवल भविष्य के लिए राजीव जी ने आप पे विश्वास किया, 18 वर्ष का आपको अधिकार दिया, 18 में आप वोट कर सकते हो, अपने देश का भविष्य लिख सकते हो।
जी। हम्म।
आप जैसे लोगों को रोजगार लाने के लिए सेल्फ फाइनेंस से लेके कई ऐसे यूनिवर्सिटी में कोर्सेज लेकर आए, छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज का काम किया, मनरेगा लेकर आए हमारे गांव के युवाओं को रोजगार देने के लिए, जिसको वर्ल्ड में रिकॉग्नाइज दिया गया।
जी।
वर्तमान हमारे प्रधानमंत्री जी ने जब पहली बार लोकसभा में गए थे तो उनका ये शब्द था कि ये देश का सबसे बड़ा कैंसर है, और आज अगर इस देश को कोई रोजगार में थोड़ा बहुत भी इनकी पिछले 7 वर्षों की सरकार में बचाया हुआ है तो मनरेगा है जो बचाया हुआ है।
जी।
तो मेरा कहने का तात्पर्य है कि ये हमारी प्रथा, ये हमारा चरित्र है, ये हमारा संस्कार है, क्योंकि हम अंबेडकर जी के चरणों को नमन करके आगे बढ़ते हैं, महात्मा गांधी के चरणों को नमन करते हैं, नेहरू, इंदिरा जी, राजीव जी, ऐसे महान नेताओं के दिए हुए विजन को फॉलो करते हैं।
जी।
तो हम कमज़ोर नहीं हुए हैं, कमज़ोर परिस्थितियां हुई हैं।
जी।
जब हम इस विकास को आगे बढ़ाते जा रहे थे तो एक गुजराती मॉडल हमारे बीच में आया।
हम्म।
उन्होंने कहा इस देश में बहुत कुछ है, हम गुजरात तो बेच चुके, अब देश में बहुत सी चीज़ें हैं जो हम बेच सकते हैं।
हम्म।
तो जब ये सोच हावी हुई तो पूरे वर्ल्ड की ताकतें एकत्रित हुई, तो झूठे विजन देके अच्छे दिन आएंगे।
जी।
जैसे आज मैं आपसे कहूं कि अगर पार्टी मुझे मौका देती है और झांसी की जनता मुझे आशीर्वाद देती है तो मैं आप युवाओं के लिए ये करूंगा, यहाँ पे मल्टी लेवल पार्किंग कराऊंगा, ऐसे के।
जी।
तो अगली बार कभी मैं आपके पास आऊँगा तो आप मुझसे प्रश्न चिन्ह करोगे कि रिछारिया जी ये आपने किया नहीं किया, एक रिपोर्ट कार्ड मेरा बनेगा।
जी, सही बात।
लेकिन मैं अगर आपसे कहूँ कि अच्छे दिन आएंगे, अगली बार मैं आऊँगा, आप कहोगे अच्छे दिन, तो मैं आपसे पूछूंगा डेफिनेशन बताओ, आप मुझसे बात कर रहे हो ये अच्छे दिन है।
हम्म। जी।
15 लाख रुपए आएंगे, बेचारे हमारे देश के भोले भाले लोग, गरीब लोग बहक गए। बाद में बोला वो चुनावी जुमला था। दो करोड़, छः करोड़, पचास करोड़ रोजगार देंगे, कुछ नहीं।
जी।
बाबा रामदेव हमारे आदरणीय आध्यात्मिक गुरु, उन्होंने कहा था कि भाई पैंतीस रुपये, पच्चीस रुपये वाली डीजल पेट्रोल की सरकार दोगे या आज सौ रुपये पार हो गया। हमारी मातृ शक्ति जो तीन सौ पचासी का सिलेंडर लेती थी, आज हज़ार रुपये का सिलेंडर ले रही है।
जी।
गरीब आदमी बेचारा टैक्स पर टैक्स देता जा रहा है।
हम्म।
गरीब आदमी अपनी बिटियाओं की शादी करने के लिए सोना नहीं खरीद पा रहा है, उसमें इतने टैक्स हैं। आप बात समझ पा?
जी बिल्कुल।
तो इन्होंने क्या किया, जब इनके दिमाग में आया तो इन्होंने ऐसे बेबुनियादी नारे देकर ये इस देश की सत्ता पर हावी हुए और इस देश को पुराने अंग्रेजों के पैटर्न पर जाति में विभाजित कर दिया, हिंदू मुस्लिम किया, समाज को बांटा।
जी। हम्म।
और उत्तर प्रदेश की तो और बड़ी विडंबना है, पिछले बत्तीस वर्षों से यहाँ पे क्षेत्रीय पार्टियां भी यही करते आ रही हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो देखिए, जो देश देश की दौड़ से हटकर समाज, जाति और व्यक्तिगत पर आएगा, उस देश में ये दौर आएगा।
जी। जी।
आज हिंदुस्तान में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो सरकारी थी वो प्राइवेट ना हो गई हो।
हम्म।
ये विडंबना और दुर्भाग्य है। कांग्रेस का दुर्भाग्य नहीं है, कांग्रेस तो वचनबद्ध है, हमारे संस्कार में है, हम सत्ता में नहीं है पिछले बत्तीस वर्षों से।
जी।
लेकिन आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे, क्योंकि कई बार आप लोगों ने भी कवरेज किया, सड़क पर आंदोलन अगर कोई करता है तो हम लोग करते हैं, सड़क पर अगर जनता की आवाज़ बनते हैं तो हम लोग बनते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये हमारी फितरत है। और इस विश्वास के साथ कि जब हमने अंग्रेज़ों की नहीं सुनी तो वर्तमान उनके संस्कारों में चलने वालों की क्या सुनेंगे।
जी।
और हमारी देश की जनता बहुत महान है, आज नहीं कल तो वो अपना हक समझेंगी और हमें आशीर्वाद, और जिस दिन वो आशीर्वाद देंगी हम पुनः उसी तरह से इस देश को एकत्रित करेंगे, इस प्रदेश को, इस ज़िले को, बुंदेलखंड को एकत्रित करेंगे, फिर वो हम विकास शुरू करेंगे।
हम्म।
और जो बिक चुका हम फिर इतनी सरकारी चीज़ें बना डालेंगे कि ये देश फिर से खुशहाल होगा, बेरोजगारी से, बढ़ती महंगाई से, जीडीपी से।
जी।
और कोविड जैसी महामारी में भी इन्होंने अपॉर्चुनिटी समझा, उसमें भी लोगों को अब क्या माने शब्द नहीं है।
बहुत खूबसूरत उत्तर दिया आपने। माइक हटाने का एक तरह से जी नहीं कर रहा था मेरा।
सर सर
आ, अच्छा राहुल जी, ये बताइए कि आगामी विधानसभा चुनाव में कांग्रेस किन मुद्दों को लेकर उतर रही है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में सिवाय समस्याएं और मुद्दों के अलावा कुछ नहीं है।
जी।
पिछले बत्तीस बत्तीस वर्षों से इस उत्तर प्रदेश को खिन खिन करके ही बांटा गया है और लूटा गया है।
हम्म। हम्म। जी।
हम सिर्फ और सिर्फ हमारी आदरणीय सम्मानित जनता की आवाज़ बनकर हम उनकी रोजगार की समस्याओं को लेकर, उनकी अपनी दिक्कतों को लेकर हम खड़े होंगे।
जी।
हम कोई ऐसे बयान लेकर नहीं आएंगे कि हम ये करेंगे, हम और हम भैया जाति पर नहीं, हम उनके विकास पर चुनाव लड़ेंगे।
जी।
आज उत्तर प्रदेश का जो युवा है आप जैसा, उत्तर प्रदेश की जो हमारी मातृशक्ति, हमारी जो नारी है, वो खड़ी हो चुकी है।
हम्म, हम्म, जी।
पूरे वर्ल्ड में, हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के अंदर उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के अंदर बुंदेलखंड में सबसे ज़्यादा अगर आप रैंकिंग देखेंगे तो महिलाओं के साथ अत्याचार और गंदगी हुई है तो वो हमारे यहाँ हुई है। हमारा एक क्लियर विज़न है, लड़की हूँ तो लड़ सकती हूँ, उनके हक की बात करेंगे। हमारा क्लियर विज़न है कि किसानों की हक की बात करेंगे।
जी।
आपने अपने अहंकार में आठ, सात सौ से आठ सौ किसान मार दिए सिर्फ चंद दो तीन कॉर्पोरेट वालों के लिए, कॉन्टैक्ट फार्मिंग के लिए।
हम्म, हम्म,
फिर फाइनली इस देश की रीढ़ की हड्डी किसानों के सामने आपको झुकना पड़ा और आपने तीन काले कानून वापस लिए। नेहरू जी ने जो एफसीआई का गोडाउन खोला था वो उस गोडाउन को बंद कर दिया। अडानी के गोडाउन में सारा हिंदुस्तान का अनाज इकट्ठा हो गया। तो ये इस तरीके के जो षड्यंत्र रचे गए इस देश के अंदर, इस तरीके से जो लूटा गया, हम उसका विकल्प बन के सामने आएंगे और हम प्रदेश की और देश की और वर्तमान ज़िले की जनता से यही कहेंगे कि पुनः अपने परिवार पे, अपने हम जैसे कार्यकर्ताओं पर विश्वास करें, आदरणीय प्रियंका जी के नेतृत्व पर विश्वास करें और उन्हें आशीर्वाद दें।
जी। हम्म, जी।
आप देखिएगा ये देश फिर से खुशहाल होगा।
आ, राहुल जी, अगर हम बुंदेलखंड के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो यहाँ की मुख्य समस्याओं में सूखा समस्या, पेयजल संकट और रोजगार के अभाव के चलते पलायन, यही दिखाई देती हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
यदि जनता आपको मौका देती है इस बार के विधानसभा चुनाव में, तो इनके प्रति क्या योजनाएं हैं आपकी?
हम्म, बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल किया आपने।
जी।
लेकिन हम पूर्व में अपना पहले अपना डीएनए के बारे में बताना चाहेंगे कि ये समस्या, क्योंकि बुंदेलखंड पथरीला इलाका है,
हम्म, जी।
पंजाब पांच नदी वाला प्रदेश है, आज वहाँ का सबसे ज़्यादा खुशहाल कोई है तो किसान है।
हम्म, जी।
हमारा उत्तर प्रदेश अरे बुंदेलखंड सात नदियों वाला एरिया है, लेकिन सबसे ज़्यादा सूखा और पानी के लिए संघर्ष है तो हमारे बुंदेलखंड में है।
जी।
ये हमारी विडंबना है।
बिल्कुल। जी।
बुंदेलखंड की छाती पर सबसे ज़्यादा बिजली बनती है, हम बिजली के लिए परेशान रहते हैं। सबसे ज़्यादा माइनिंग है, हमारी सड़कें ख़राब हैं।
जी।
तो हमारा जो प्रयास रहेगा बुंदेलखंड में, और जहाँ तक सूखे की बात जो आप कर रहा हो, हम हमेशा संजीवनी या फिलर का काम करते थे।
हम्म,
जब किसान आत्मदाह और पलायन कर रहा था, बहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का 2009 में कर्ज माफ़ करके किसानों को पुनर्जीवित किया था।
जी।
एक लाख बीस हज़ार करोड़ का कर्ज, जिसमें बहत्तर हज़ार में हमने पूरे देश के किसानों को कर्ज माफ़ किया था, इनने एक लाख बीस हज़ार करोड़ से सिर्फ चंद दो तीन कॉर्पोरेट भाइयों को कल्याण किया।
हम्म, जी।
ये सोच और ये हमारे संस्कार है। तो हम इसी तरीके की स्कीम से तहत हम अपने बुंदेलखंड के, अपने ज़िले के किसानों को पुनर् ताकत देंगे और उनके बच्चों को शिक्षित कर कर इतना काबिल बनाने का प्रयास करेंगे कि उनको यहीं रोज़गार मिले।
जी।
और जैसे मैंने आपसे कहा डीएनए हमारा विज़न था। हमारे बाबा, मुझे याद है वो वक्त हमारे बाबा सारे डीएम और मंडल के अध्यक्ष और कमिश्नरों के साथ बैठ के बात करते थे।
जी।
बताइए तीस साल बाद झांसी के अंदर क्या रोज़गार की संभावनाएं होंगी, कितनी ज़रूरत पड़ेगी।
हम्म।
उसी प्लानिंग के तहत इंदिरा जी से लड़कर B H L Parichha grassland लेकर आए थे।
जी।
उसी के तहत प्लानिंग कर कर इस रेलवे, रेलवे स्टेशन का ये इतना बड़ा आधुनिकीकरण किया गया था।
हम्म।
उसी प्लानिंग के तहत मेरे पिता ने, क्योंकि मेरे पिता को मालूम था कि बुंदेलखंड का आदमी, झांसी ज़िले का आदमी, बच्चे पढ़ने के लिए बहुत ललायत है, तो उन्होंने यूनिवर्सिटी ये आवास विकास में चार कमरों में चलती थी, ये जो आप कैंपस देख रहे हो ये वो उस तहत लेकर आए थे।
जी।
नवोदय विद्यालय, बीटीसी, इंजीनियरिंग कॉलेज, सिर्फ शिक्षा को, क्योंकि जब हमारा अंबेडकर जी ने कहा है पहले शिक्षित हो संगठित हो तभी आप आगे बढ़ोगे, तो हम तो उनके अनुयायी हैं, हम उनके चरणों को नमन करके आगे बढ़ते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल। जी।
उसी के तहत मेरे बाबा मेरे पिता बढ़े।
हम्म।
तो अगर हमें फिर से मौका मिलता है, आज वर्तमान में झांसी के अंदर बहुत समस्या है।
हम्म। जी।
सबसे पहली समस्या ये है कि यहाँ पे हमारे जो व्यापारी भाई हैं वो पार्किंग के कारण उनको व्यापार नहीं मिल रहा है। मैं यहाँ पे मल्टी लेवल पार्किंग ली, आप स्मार्ट सिटी की बात करते हो, सिर्फ मेन चौराहों पे स्मार्ट सिटी बन रही है।
हम्म।
आज कचड़े के लिए हमारा अंदर का आदमी परेशान है।
जी।
हर मौसम में संकट, बारिश होती है तो पानी ओवर घर में घुस जाता है, गर्मी पड़ती है तो पानी पीने को नहीं मिलता है, टैंकरों से मंगाया जाता है। तो ये बुनियादी समस्याओं के लिए मैं संघर्ष करूंगा सर, ठीक है ना।
जी।
और मैक्सिमम मेरा पर्पस रहेगा कि यहाँ पे जो सबसे बड़ी संभावना है वो टूरिज़्म की है, और यहाँ पर हम हब की तरह उपयोग हो रहे हैं, सेंटर की तरह यूज़ हो रहा है।
जी।
हमारा डोमेस्टिक और इंटरनेशनल टूरिस्ट आता है वो मध्य प्रदेश की तरफ चला जाता है, खजुराहो और ओरछा। अगर मुझे झांसी की जनता और या हमारी पार्टी के किसी भी हमारे साथी को, सम्मानित साथी को आशीर्वाद देती है, जो भी प्रत्याशी होगा, तो प्रायोरिटी लेवल पर झांसी के अंदर जिस पहचान से हम जाने जाते हैं रानी झांसी के नाम से, टूरिज़्म को मैं इतना बढ़ावा दूंगा ताकि आप जाएं, क्योंकि वो भी हमारा पार्ट है, लेकिन एक या दो दिन तीन दिन यहाँ रुकें,
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो उसको मैं बढ़ावा दूंगा। बहुत खूबसूरती है। और आप पिछले कई वर्षों से देख रहे होंगे मैं टीएसडी कार रैली कराता हूँ, नेशनल लेवल पर सबको बुलाता हूँ, इसलिए क्योंकि मैं अपने बुंदेलखंड की खूबसूरती उन्हें दिखाना चाहता हूँ।
जी। जी।
और इस बार कमेंट भी था कि लद्दाख से अच्छा हमारा बुंदेलखंड है। जी।
आ, राहुल जी, जैसा कि चुनाव आयोग ने भी कहा है कि बढ़ते कोविड प्रसार के चलते पांच राज्यों में चुनाव कराना बेहद चुनौतीपूर्ण रहने वाला है, तो आपको क्या लगता है ये चुनाव उचित हैं अथवा इन्हें छः माह के लिए आगे बढ़ाया जा सकता था?
देखिए, इस पर मैं नो कमेंट करूँगा क्योंकि ये डिसाइड आप जानते हो बंगाल में क्या हुआ था।
हाँ, हाँ, वो जी, वही, वही, उसी परिप्रेक्ष्य में मैंने आपसे पूछा।
हाँ, और ये बहुत ही अहंकारी व्यक्ति इस देश में बैठे हुए हैं।
आपको क्या लगता है? मैं आपकी निजी राय जानना चाह रहा हूँ बस।
सुन तो सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए। हाँ, तो मेरा कहने का तात्पर्य है कि दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीता है।
जी। जी।
ये पहली बार विडम्बना इस देश में हो रही है कि कुछ भी हो हमें अपने स्वार्थ के लिए जीना है।
हम्म।
लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से लगा लगने पर विश्वास नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ आपके चैनल के माध्यम से निवेदन करूँगा अपने सम्मानित साथियों से, प्लीज़ सुरक्षित रहें, मास्क ज़रूर लगाएं, कोविड के वो सारे नियमों का पालन करें और अपने हक के लिए वोट देने ज़रूर जाएं, क्योंकि इनका कोई भरोसा नहीं।
जी। जी। जी।
ये कहो इसी बहाने आपको निकलना ना दें और ये वहाँ पर टिक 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 गेम करें। तो बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा, दैट्स इट.
आ, राहुल जी, चुनाव आयोग द्वारा वर्चुअल प्रचार प्रसार कार्यक्रमों की इजाज़त है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि बीजेपी सोशल मीडिया हैंडलिंग में एक मजबूत पक्ष मानी जाती है। तो आपको क्या लगता है कि अन्य पार्टियां इससे प्रभावित होंगी, इससे कि कोई प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है?
देखिए आज देखिए मैं आज आपको एक क्लियर कर दूं कि बीजेपी किसी भी चीज़ में अनुकूल और आगे नहीं है, चाहे सोशल मीडिया हो चाहे कुछ भी हो।
जी।
बीजेपी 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 सिर्फ एक चीज़ में आगे है, हिंदुस्तान के लोकतांत्रिक हक को दबाने के लिए, चाहे वो मीडिया के ऊपर हो चाहे किसी भी चीज़ के ऊपर हो। जब भी कोई चीज़ आगे बढ़ती है वो पीछे होते हैं तो वो उस पर बैन लगा देते हैं। तो देखिए साहब, मैं फिर आपसे निवेदन कर रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि प्लीज़ इस बार जब आप वोट करने जाएं तो ना सोशल मीडिया का इंतज़ार करें, ना उनके Whatsapp यूनिवर्सिटी के बहकावे में आए। कितनी बड़ी विडम्बना है कि हमारी झांसी की बच्ची कह रही है हम निन्यानवे साल की लीज पर हैं। हमारे अपनों ने कितने कितने परिवार उजड़ गए थे इस देश की आज़ादी के लिए। कितनी बड़ी विडम्बना है कि एक यहाँ की हिंदुस्तान की जिसको हमने एक्ट्रेस बनाया, वो ये कह रही है कि हम आ, मतलब क्या बोलें सब शब्द नहीं है। तो ये जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चल रही है उस पर विश्वास नहीं करें, अपने इतिहास पर विश्वास करें।
जी।
आपने हिटलर का नाम सुना होगा साहब।
जी।
हिटलर ने क्या किया था, ये पुराने इतिहास को ख़त्म करने के लिए उसने क्या किया था कि पूरे देश की सारी किताबों को, सारी हिस्ट्री को जला दिया था और खुद का इतिहास जो वो कह रहा वो सही है।
हम्म। जी। हम्म।
तो भगवान हिटलर ही यहाँ फिर से उपस्थित हो गए, लेकिन वो नहीं जानते। ये एक पहलू उनने सिक्के का देख लिया, दूसरा पहलू नहीं देखा कि उसी देश की आवाम ने उनको हटाया और आज हर उस दिन पूरे देश के लोग एकत्रित होते हैं, अपनी बुक लाइब्रेरी में दे के आते हैं।
जी। जी।
तो आज पुनः उसी तरह से, तो यही हिंदुस्तान ही, हिंदुस्तान की आत्मा में इस देश का इतिहास है, इस देश के संस्कार हैं, ये कुछ नहीं मिटा पाएंगे।
जी।
तो मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा भैया, कि अपने हक के लिए आप डिसीज़न लीजिएगा, क्योंकि जिस दिन आप अपने लिए डिसीज़न लेंगे आप कोई गलत डिसीज़न नहीं लेंगे और फिर से आप सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस को आशीर्वाद देंगे, क्योंकि वो ही है हर परिस्थिति में आपके लिए ज़मीन पर है।
राहुल जी, अब के जो चुनाव हैं वो रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य, शिक्षा के बजाय जाति, धर्म या संप्रदाय के नाम पर लड़े जाते हैं।
हम्म।
आपको क्या लगता है कि भारतीय राजनीति का यह सबसे दुर्गम दौर है या भविष्य इससे भी भयानक हो सकता है?
देखिए, इसमें दो राय नहीं है, आपने अपने शब्दों में ही जवाब दे दिया। ये मतलब कोविड नाइन्टीन नहीं नहीं नहीं, मैं वही बता रहा हूँ, कोविड नाइन्टीन से बड़ी आपदा वाला दौर है।
जनता मेरा नहीं, आपका जवाब चाहती जी।
कोविड नाइन्टीन से तो हमें ईश्वर बचा लेगा, वो आज नहीं तो कल इसको जड़ से उखाड़ के फेंकेगा, क्योंकि हमारे यहाँ की आध्यात्मिक शक्तियों में बहुत ताकत है।
हम्म। हम्म। जी।
पूरा वर्ल्ड आज हमारे वेदों पर और हमारी योगा शक्ति पर आ रहा है, ठीक है ना।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से ये जो कर रहे हैं, इनकी जो बुनियादी समस्याएं हैं उस पर कोई बात नहीं कर रहे हैं। ये जो बांट बांट कर राजनीति कर रहे हैं और जो हमें विभाजित कर रहे हैं, ये वो ही सैंतालीस से पहले वाले हिंदुस्तान को निर्माणित करने का प्लान कर रहे हैं, यही है। लेकिन आप चिंता नहीं करो, इस देश की जनता बहुत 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 संस्कारी है और जब करवट लेती है ना, जब उनके साथ बहुत ज़्यादा विश्वासघात होता है ना, तो आपका पता नहीं चलेगा, जैसे अंग्रेज गायब हुए वैसे ये लोग भी गायब हो जाएंगे।
जी। जी। हम्म।
लेकिन अब ज़रूरी है इसको फिर से संभलने के लिए, क्योंकि आप जैसे जो युवा अब आ रहे हैं, आपका भविष्य बहुत बहुत ज़्यादा सुनिश्चित करने की आवश्यकता है।
जी।
वर्तमान वो तो हम लोगों ने इतना काम किया है कि इतना लुटने के बाद भी, इतना पिटने के बावजूद भी आज भी हम वर्ल्ड में कहीं ना कहीं स्टैंड करते हैं।
जी।
लेकिन अगर इनको एक या दो मौके और मिल गए ना साहब, फिर तो शायद जैसे भगवान राम ने जन्म लिया था, भगवान कृष्ण ने जन्म लिया था, वैसे ही कोई चमत्कार हो तो तो हो सकता है, वरना भगवान ही जाने।
जी। जी। राहुल जी, पूर्वानुमानों का ट्रेंड चल रहा है, जहां भाजपा कहती है कि अब की बार 300 पार।
हम्म, हम्म,
आ, अखिलेश यादव भी कई मंचों से यह कहते हुए नजर आ गए हैं कि वो 400 का आंकड़ा भी पार कर सकते हैं।
हम्म।
तो इस मसले में कांग्रेस क्या कहना चाहती है? कांग्रेस का संभावित आंकड़ा क्या है?
देखिए, आप बात समझो भाई साहब,
जी।
इनका सिर्फ काम है आंकड़ों में रहना, इनका काम है किसी तरह सत्ता में रहना। तो वो 300 400 कुछ भी बात करेंगे।
जी। हम्म।
हमारा काम है यार वर्तमान स्थिति के लिए लड़ाई लड़ना, वर्तमान परिस्थितियों के लिए संघर्ष करना, यहाँ के लोगों की परेशानियों को कम कराना, हम वो बात करेंगे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये तो निर्णय जनता लेगी और आप देख लीजिएगा, आदरणीय प्रियंका जी के नेतृत्व में पिछले कई वर्षों बाद हम पूरी सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं।
जी।
इस बार वो आशीर्वाद मिलेगा कि अखिलेश जी, और इनकी जो बी पार्टी है, मायावती और ओवैसी जी और वो खुद योगी जी, शॉक्ड हो जाएंगे कि ये क्या हुआ, ये क्या, क्या वाकई में हिंदुस्तान की उत्तर प्रदेश की जनता इतनी जागरूक हो गई है।
जी।
और उत्तर प्रदेश की जागरूकता का जो उदाहरण होगा वो आने वाले भविष्य के हर चुनाव में होगा। 2022 भी ये छोड़ेंगे, 2024 भी जाएगा इससे।
हम्म। आ, राहुल, मैं आपसे राजनीतिज्ञ होने के नाते नहीं, आ, भारत के एक सशक्त नागरिक होने के नाते एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि 2017 भाजपा चुनावी घोषणा पत्र के अनुसार आपको क्या लगता है कि बीते पाँच सालों में कितना काम हुआ, कितना बकाया है और कितना हुआ ही नहीं?
2017, 2014, 2019 के सारे घोषणा पत्र आप उठा लाओ।
जी। हम्म। जी।
जब वो खुद कहते हैं ये चुनावी जुमला है, इनने हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार इतनी घोषणाएं हुई हैं। कोविड नाइन्टीन में फाइनेंशियल उसमें हमारी आदरणीय एफएम ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने कितनी घोषणाएं की।
जी।
ये देश घोषणाओं से नहीं चलता है साथियों, ये देश काम से चलता है।
हम्म।
और मनमोहन सिंह जी का वो वक्त था जब उन्होंने हर घर में इतना पैसा कर दिया था कि जब भी कोई इमरजेंसी आती थी तो हमारे घर की जो मातृशक्ति, हमारी आपकी माँ बहन है, वो हम लोगों को बचा लेती थी।
हम्म।
नोटबंदी में इन्होंने वो भी निकाल लिया क्योंकि इन्हें तो बहुत पैसा चाहिए, इतना पैसा चाहिए कि हम और आप कल्पना नहीं कर सकते हैं।
जी। हम्म।
तो भैया बहुत बुरी स्थिति है घोषणाओं की, इनके इनके किसी भी शब्द की बात मत करो। कोविड नाइन्टीन यार, जब आपदा में ये अपनी सुविधाएं देख रहे हैं उसमें इन्होंने अपना व्यापार कर लिया, लाशों के ऊपर से, मतलब मैं तो बोल भी नहीं पा रहा हूँ साहब।
जी। जी, मैं आपकी
है ऑक्सीजन से क्या रहे, ऑक्सीजन के से किसी की डेथ नहीं हुई है।
हम्म।
हर जगह फेलियर रहे हैं, हर जगह फेलियर रहे हैं।
जी।
तो भैया इनकी बात मत करो आप प्लीज़, अगर समझ सकते हो तो सिर्फ और सिर्फ जनता की बात करो, समस्याओं की बात करो।
जी। आ, मैं जनता की बात पर आता हूँ कि अभी हाल ही में झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रख दिया गया, जो कि व्याकरणिक रूप से अपूर्ण नज़र आता है। इस पर कांग्रेस एवं अन्य विपक्षी दलों ने काफ़ी मुहिम चलाने का प्रयास भी किया। तो आपको क्या लगता है, एक बुद्धिजीवी वर्ग है वो कहता है कि पर्यटन और अन्य विभाग हैं वो इसके इससे प्रभावित होंगे।
आपने एक रावण का नाम सुना है?
जी।
है ना?
हम्म।
वो इतना अहंकारी हो गया था, इतना अहंकारी हो गया था, उसको हर चीज़ पाने की इतनी कि उसने एक गलती कर दी थी।
जी।
हमारी माँ सीता को वो हरण करके ले आया था अपने अहंकार में।
हम्म। हम्म।
ऐसे ही वर्तमान स्थिति है। ये इतने अहंकारी हो गए हैं कि ये जो भी ऐसा नाम है जिसमें मुगल टच है या किसी एक जाति विशेष का टच है, इन्हें नाम बदलना है।
जी। हम्म। हम्म।
उस अहंकार में ये ये गलती कर गए कि हमारी माँ, हमारी दूसरी माँ रानी लक्ष्मीबाई, जिन्होंने अपने जीवन की आहुति दे दी कि मैं झांसी नहीं दूंगी, उनसे वो झांसी छीन लिया।
हम्म। जी। जी।
वो वो बहू बन के यहाँ आई थी।
हम्म।
सोचो झांसी की शिद्दत, झांसी में कितनी ताकत होगी कि बहू आई, उसने अपना पारिवारिक सुख और महल का सुख ना अपना के उसने कहा मैं झांसी नहीं दूंगी, और उस झांसी नहीं दूंगी के लिए उसने अपना जान भी निछावर कर दी।
जी। हम्म।
मरते वक्त भी, घाव में भी उनके यही शब्द थे कि मैं झांसी नहीं दूंगी।
जी। हम्म।
तो अब उनका जो शाप लगेगा ना, उनके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और जहाँ तक हमलों की बात है, झांसी हमारे संस्कारों में है, हमारी आत्मा में है, और रानी के बिना झांसी और झांसी के बिना रानी दोनों अधूरी है।
जी। हम्म। जी।
आप वर्ल्ड में कहीं पर भी झांसी बोल दो, रानी झांसी बोलेंगे, और रानी झांसी और रानी लक्ष्मीबाई बोल दो, अच्छा झांसी वाली रानी।
जी।
तो ये दोनों नाम ऐसे ही हैं जैसे एक आत्मा और शरीर का। तो ये इनने बहुत गलत किया, ये इन्होंने अपने संस्कारों के हिसाब से जो ये कर सकते थे वो इन्होंने किया, लेकिन हमारे दिलों से, हमारी आत्मा से ये झांसी नहीं मिटा पाएंगे।
हम्म। जी। कार्यक्रम समाप्ति की ओर है। आ, अंत में हम जानना चाहेंगे जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं राहुल?
मैं वर्तमान में सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि जो कोविड नाइन्टीन है उससे प्लीज़ आप लोग सुरक्षित रहें। हमने बहुतों को खोया प्रथम लहर में और द्वितीय लहर में, अब हम किसी को खोने के लिए तैयार नहीं है और बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, नंबर वन। नंबर टू, प्लीज़ बीस तारीख को जब आप वोट करें तो किसी भी जुमलों में, झूठे प्रचार में, उसमें मत कीजिएगा। मैं हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूँ, अपने व्यक्तिगत इस झांसी के लिए वोट कीजिएगा, अपने परिवार के उज्जवल भविष्य के लिए वोट कीजिएगा, स्वास्थ्य सेवाओं के लिए वोट कीजिएगा, मल्टी लेवल पार्किंग के लिए वोट कीजिएगा, वाकई में स्मार्ट सिटी के लिए वोट कीजिएगा, इस तरीके के करप्ट स्मार्ट सिटी के लिए मत कीजिएगा। और अपने बच्चों के लिए, उनके भविष्य के लिए, और जो हमारे आदरणीय बुजुर्ग लोग हैं जिनका अब बुजुर्ग हो रहे हैं, उनकी सुरक्षा के लिए और मातृ शक्ति जो हमारी है, महिलाएं, जिससे हमारी पहचान है रानी झांसी झलकारी बाई थे, उनकी सुरक्षा के लिए वोट कीजिएगा।
जी। हम्म। हम्म।
तो यकीनन मानिएगा आपका प्रदेश फिर से खुशहाल होगा। और जैसे पूर्व में इतनी चीज़ें आई, वो तो हमारे झांसी ये नाटक कर रहे हैं एयरपोर्ट का, हमारे पिता ने तो 89 में ही एयर स्ट्रिप बनवा दी थी।
जी।
अगर उस समय गवर्नमेंट नहीं जाती और जनता फिर से आशीर्वाद देती, 89 90 के दशक में यहाँ एयरपोर्ट बन गया होता। इन्होंने कुछ ध्यान नहीं दिया आदरणीय मुलायम सिंह जी ने, तो वो डिफेंस में ले लिया।
जी।
तो मैं पुनः ऐसे विकास यहाँ पर उसके लिए लड़ाई लड़ूंगा और संघर्ष करूँगा ताकि यहाँ का जो आप जैसा युवा है वो अब झांसी छोड़ के नहीं जाए और झांसी में, क्योंकि हम ज्योग्राफिकली हिंदुस्तान के हार्ट में बैठे हैं। विडम्बना ये है कि अंग्रेज आए तो उन्होंने भी हमारी काबिलियत समझी है, आर्मी का, रेलवे का सेंटर यहाँ बनाया।
हम्म।
तो मैं आपके आशीर्वाद, आपके चरणों का आशीर्वाद लेके इसकी जो भौगोलिक परिस्थितियाँ उसको समझूंगा और यहाँ पे एक डेवलपमेंट का सेंटर बनाने का प्रयास करूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी अपना कीमती समय हमें देने के लिए। प्रदेश की छोटी बड़ी अन्य राजनीतिक खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहें हमारे साथ। कैमरामैन गौरव के साथ मैं वैभव चौबे, आधा साहित्य आधा मीडिया। नमस्कार।